गुड मॉर्निंग बच्चों, मेरा नाम भुवनेश शर्मा, मेरे साथ रमेश चंद जी। प्यारे बच्चों, आज हम क्लास सेवन विषय गणित अध्याय ग्यारह परिमाप और क्षेत्रफल पढ़ेंगे। शुरू करें। देखो, परिमाप। परिमाप एक बंद आकृति के चारों ओर की दूरी है। ये कोई बंद आकृति है तो इसका परिमाप इसके चारों ओर की दूरी होगी। आयत का परिमाप बराबर दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई। ये आयत है, इसके लंबाई L और चौड़ाई B है। वर्ग का परिमाप बराबर चार गुणा भुजा। समझ आ गया? प्रश्न एक, एक आयत के भुजाओं की लंबाई दस सेमी तथा चौड़ाई छह सेमी है। आयत का परिमाप ज्ञात कीजिए। हल, आयत की भुजा की लंबाई कितनी है? दस सेमी। आयत की भुजा की चौड़ाई कितनी है? छह सेमी। आयत का परिमाप बराबर दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई। मान रखेंगे आयत का परिमाप बराबर दो गुणा दस प्लस छः बराबर दो गुणा सोलह बराबर बत्तीस सेमी।
समझ आ गया? प्रश्न दो, एक वर्ग की भुजा की लंबाई पाँच सेमी है, वर्ग का परिमाप ज्ञात कीजिए। हल, वर्ग की भुजा की लंबाई कितनी है? पाँच सेमी। चूंकि वर्ग का परिमाप बराबर चार गुणा भुजा बराबर चार गुणा पाँच बराबर बीस सेमी। समझ आ गया? क्षेत्रफल, क्षेत्रफल एक बंद आकृति द्वारा घेरे गए तल के क्षेत्र को दर्शाता है। आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा गुणा भुजा। प्रश्न तीन, एक आयत के एक भुजा की लंबाई आठ सेमी तथा चौड़ाई पाँच सेमी है। आयत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। हल, आयत की भुजा की लंबाई कितनी है? आठ सेमी। आयत की भुजा की चौड़ाई बराबर पाँच सेमी। चूँकि आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई बराबर आठ गुणा पाँच बराबर चालीस सेमी स्क्वायर। समझ आ गया? समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर आधार गुणा ऊंचाई।
चित्र में एक समांतर चतुर्भुज दिया हुआ है। प्रश्न चार, एक समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए यदि आधार चार सेमी तथा ऊंचाई छः सेमी है। हल, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर आधार गुणा ऊंचाई बराबर मान रखेंगे चार गुणा छः बराबर चौबीस सेमी स्क्वायर। समझ आ गया। त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज ए बी सी में त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई। प्रश्न पाँच, एक त्रिभुज का आधार चार सेमी तथा ऊंचाई दो सेमी है। त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। हल, चूंकि त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, मान रखेंगे बराबर एक बटे दो गुणा चार गुणा दो बराबर चार सेमी स्क्वायर। समझ आ गया। वृत्त का क्षेत्रफल, चित्र में एक वृत्त दिया हुआ है जिसका केंद्र O तथा त्रिज्या R है। वृत्त की परिधि टू पाई आर, पाई बराबर बाईस बटे सात या पाई बराबर तीन दशमलव एक चार। वृत्त का क्षेत्रफल बराबर पाई आर स्क्वायर।
प्रश्न छः, एक वृत्त की त्रिज्या चौदह सेमी है। पहला, वृत्त की परिधि ज्ञात कीजिए। दूसरा, वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। हल, पहला, चूंकि वृत्त की परिधि बराबर टू पाई आर, वृत्त की परिधि बराबर मान रखेंगे दो गुणा बाईस बटे सात गुणा चौदह बराबर दो गुणा बाईस गुणा दो बराबर अट्ठासी सेमी। दूसरा, चूंकि वृत्त का क्षेत्रफल बराबर पाई आर स्क्वायर, मान रखेंगे बाईस बटे सात गुणा चौदह का स्क्वायर बराबर बाईस बटे सात गुणा चौदह गुणा चौदह बराबर, हल करेंगे बाईस गुणा दो गुणा चौदह बराबर चौवालीस गुणा चौदह बराबर छह सौ सोलह सेमी स्क्वायर। समझ आ गया? होमवर्क। प्रश्न एक, एक आयताकार भूखंड की लंबाई 500 मीटर तथा चौड़ाई 300 मीटर है, तो भूखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। दूसरा, एक त्रिभुज का आधार तीन सेमी तथा ऊंचाई दो सेमी है तो त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। प्रश्न तीन, एक समांतर चतुर्भुज का आधार सात सेमी तथा ऊंचाई चार सेमी है तो समांतर चतुर्भुज का ज्ञात कीजिए। प्रश्न चार, एक वृत्त की त्रिज्या सात सेमी है तो वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। Okay, thank you.